शुक्रवार को वो 500 मील के पत्थर तक पहुँचने वाले केवल नौवे व्यक्ती बन गए। उसी दिन ओफ स्पिनर ने पारिवारिक अपात स्थिती के कारण इंग्लेन के खिलाफ तीसरे टेस्ट से नाम वापस ले लिया था। लेकिन अब वो टीम के साथ वापस आ गए है अश्विन की बल्लेबाजी और जिद में एक रेश्मी स्पर्ष है जिसने उन्हें हनुमा विहारी के साथ मजबूती से एक टेस्ट बचाते हुए देखा। मैच में दोनों बल्लेबाजों को शारीरिक चोटों और चोटों का सामना करना पड़ा। उनकी गैंदबाजी में भी कलात्मक और अबघरशक, शास्त्रिय और समकालीन का समान सयोजन है। आफब्रेक ठीम पर उन्होंने जो विविद्दाएं विकसित की, उनका मतलब ये था कि अपने करियर की शुरुआत में वो बहुत सी चीजों को आजमाने की कोशिश करते थे। इसमें उनके रन लेकर सीम के कोन तक गेंद को अपने हाथ में पकड़ने का तरीका शामिल था। यह पारंपरिक ज्यान के विपरीत था जिसके अनुसार आपके पास स्टॉक बॉल होनी चाहिए और विविद्दाओं का सयम से उप्योग करना चाहिए। लेकिन इस से अश्विन को अच्छा साजा करना पड़े। नाथन लियोन, उन्हें अक्सर सर्वश्रेश्ट नहीं माना जाता क्योंकि उनके सत्तर प्रतिशत विकेट परिचित परिस्थितियों में घरेलू मैदान पर आए है। भारत में गुलाम एहमद, एरापल्ली प्रसन्ना, श्वीनिवास वैनकट राग प्रत्येक मौलिक है, जिसका उनकी सफलता से कुछ लेना देना हो सकता है। अश्विन सहित उनमें से तीन योग्य इंजीनियर है यह एक सयोग हो सकता है, लेकिन आफ स्पिनरों को अपनी कला में अधिक मेहनत करनी पड़ती है और अनुशासन और दिमागी शक्ती का सयोज को कहो, संभावना है कि वे ओफ ब्रेक गेंद बाजी करेंगे। ये दाए हाथ के लोगों के लिए परिचित बनाता है, जिनका स्वाभाविक जुकाव पैर की ओर होता है। ये शक्तिशाली आधुनिक बल्लों के साथ मिलकर ये सुनिश्चित करता है कि ओफ स्पिनर के लि विशेश हैं। एक बार जब युवा लोगों ने भारत का नित्रित्व करना शुरू किया, तो अश्विन को पता था कि उनकी कप्तानी की संभावनाए खत्म हो गई हैं, वह एक अच्छे कप्तान बन सकते थे। अन्य दस खिलाडियों को शुरू में उन्हें समझना थोड रहे होंगे। रवींद्र जडेजा के साथ अश्विन ने भारत की सबसे प्रभावी गैंदबाजी साजेदारी बनाई, जिसमें एक जोडी के रूप में 500 से अधिक विकेट लिए। जडेजा एक अच्छा कंट्रास्ट हैं, स्थिर, तेज, दूर हत्ते हुए अश्विन क संख्या कुंबले के बाद दूसरे स्थान पर है। उन्होंने कुछ साल पहले एक साक्षातकार करता से कहा था, मैं कुंबले का बहुत बढ़ा प्रशन सक हूँ। उनके नाम 619 विकेट हैं, अगर मैं 618 विकेट हासिल कर लेता हूँ तो मैं बहुत आभारी रहूंगा और वह मेरा आखिरी टेस्ट मैच होगा। यह एक आकरशक व्यक्ति के दिमाग में जहांकने जैसा है।